नमस्कार, मैं धानेंद्र भदौरिया और आप देख रहे हैं TV30 news. Loksabha Chunav का आगाज हो चुका है और तमाम बड़े-बड़े नेता मंत्री चुनाव प्रचार में जुट गए हैं और इसी कड़ी में हम आपसे एक खास मुलाकात करवाने वाले हैं। आप चुरहट गढ़ी से ताल्लुक़ रखती हैं और सबसे बड़ी बात, ताल्लुक़ तो चुरहट गढ़ी से रखती हैं, लेकिन चुनाव प्रचार Ajay Pratap Singh जी का करने आई हैं। तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया जी।
चुरहट में पहली बार आप राजनीतिक प्रचार में आई हैं, कैसा लग रहा है आपको?
देखिए, मैं एक व्यक्ति जो बहुत ही अच्छा इंसान है, जिसके बारे में मैंने लोगों से चर्चाएं की, सबका कहना है कि वो मददगार हैं और ये चुनाव जो होना चाहिए एक अच्छे व्यक्ति के लिए होना चाहिए। मेरा मानना है कोई राजनीतिक दल से मैं इसकी तुलना नहीं करूंगी। मैं चाहती हूँ कि एक अच्छा इंसान, अच्छा व्यक्ति जो इस ज़िले के लिए कुछ करे, ऐसा व्यक्ति चुना जाए यहाँ से। और चुरहट आपने ठीक कहा, मेरे बाबा दादाओं की ज़मीन है, तो मेरा बड़ा गहरा रिश्ता है।
राजनीतिक विरासत भी है।
अब वो राजनीतिक कह लीजिए और या मेरी, मेरे बाबा की ज़मीन तो है ही है, शिव बहादुर सिंह जी की ज़मीन है, और क्यों नहीं। इसलिए आ, मेरा भी उतना ही हक है और कर्तव्य है। इस नाते मैं चाहती हूँ कि अच्छा व्यक्ति इस बार चुना जाए इस क्षेत्र से।
जैसा कि आप Ajay Pratap Singh जी का प्रचार के लिए आई हैं, Ajay Pratap Singh जी भारतीय जनता पार्टी में थे, राज्यसभा सांसद थे। अब वर्तमान में भाजपा से उन्होंने त्यागपत्र दे दिया और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं। क्षेत्र में एक अलग वर्चस्व है। जब राज्यसभा सांसद थे उसके पहले भी काफ़ी पुराने भाजपा के नेता हैं। आखिर आपको क्या ऐसा दिख रहा है Ajay Pratap Singh में कि वो सीधी लोकसभा के लायक है?
उस आदमी में मुझे कमिटमेंट दिख रही है। आप, मैं भाजपा की ने, से नहीं हूँ, ना ही ऐसा कोई अभी राजनीतिक दल से मैं संबंध के चलते आई हूँ यहाँ पे।
इस इंसान में मुझे जो लगा एक जज्बा है कुछ करना, और मुझे लगा जितने अभी यहाँ पे आपके प्रत्याशी हैं, मुझे लगा अजय सिंह में काफ़ी कमिटमेंट है लोगों के के लिए, और वो कुछ करना चाहते हैं इस क्षेत्र के लिए। जैसा मैंने आपको शुरुआत में कहा, ये चुनाव जो है, अगर हम चुनाव में एक अच्छे व्यक्ति को लाएं, वो अच्छा व्यक्ति पार्टी का नेतृत्व करे या ज़िले का नेतृत्व करे, उससे बहुत फ़र्क पड़ेगा इस देश में और इस ज़िले में। आज की तारीख में राजनीति का स्तर आप देखें किस कदर गिरा हुआ है। इस तरह गिरा हुआ है कि लोग एक दूसरे को गालियां देते हैं। राजनीतिक में देखिए मतभेद होना चाहिए, दुश्मनी नहीं होनी चाहिए। आज का जो माहौल है आप देखें किस तरह से लोग एक दूसरे को गालियां दे रहे हैं, एक दूसरे की जाति उस पे जा रहे हैं ज़िंदगी में। ये राजनीति का स्तर नहीं होना चाहिए। और आज की राजनीति आप ये भी समझ लें, हमारी सिर्फ हम ये कहते हैं तो हमारा अपना इंटरनल मामला है, हिंदुस्तान का मामला है, वो दिन गए। हम लोग सब जो जित किसी भी देश की राजनीति जो अब ये इंटरनेशनल मामला हो चुका है, इंटरनेशनल कोर्ट्स खुले हुए हैं, हमारी जवाबदेही होती है। इंटरनेशनल प्रेस जो है, आप जैसे लोग हैं, वहाँ की प्रेस भी हमें देख रही है। शायद आप लोग एक बार डर जाएं कुछ बोलने से, वो नहीं डरते हैं। तो बहुत महत्व है और बहुत फ़र्क पड़ता है इसका। हम झूठे आंकड़े दे दे के अपनी वाहवाही करते रहें, पीठ थपथपाते रहें, उससे देश आगे नहीं जाने वाला है। इसलिए अब वो वक्त आ गया है हम लोग ऐसे व्यक्तियों को लाएं राजनीति में जो कुछ करें, जिनमें जज्बा हो कि हम उस क्षेत्र के लिए अपनी अपनी जेब में तो सभी भर लेते हैं। पिछले दस साल का आप मुझे हिसाब दे दीजिए, क्या हुआ है आपके, कुछ हुआ है आपके क्षेत्र में सीधी में? मैं आती रही हूँ यहाँ, नाम नहीं लूँगी, एक बार बैठी हुई थी किसी कहीं पे, तो कहा गया अरे रेलवे स्टेशन बन रहा है, रेलवे स्टेशन मेरे तो कान पक गए, आज तक तो रेलवे स्टेशन आया नहीं। और फिर कितने पैसा उनके लिए सैंक्शन किया गया था? पाँच करोड़। ऐसे रेलवे स्टेशन बनते, एक पटरी भी नहीं लगा पाएंगे आप। तो अगर आप सोचेंगे नहीं, और एक मैं उसमें आपको ये भी बता दूं, मतलब मुझे तो हंसी आई, मुझसे कहा गया कि आप आप सीधी सीधी करती हैं मैम, सीधी के लोग सबसे टेढ़े हैं, तो नाम सीधी और कह दिया जाता है कि टेढ़े हैं। तो मैं चाहती हूँ कि एक अच्छा व्यक्ति आए। देखिए कहीं भी हो देश में, हर जगह अब अच्छे व्यक्तियों का आना बहुत ज़रूरी हो गया है। अगर हम अच्छे व्यक्तियों को नहीं लाएंगे राजनीति में, अपने ज़िले का प्रतिनिधित्व उनसे नहीं करवाएंगे, तो हमारा विकास नहीं होगा। जैसे आपने कहा, सीधी से मेरा भी बहुत गहरा रिश्ता है। चुरहट में से मेरा दिल जुड़ा हुआ है, मेरी आत्मा जुड़ी हुई है, तो मैं चाहती हूँ कि एक अच्छा व्यक्ति आए। और मुझे पूरा विश्वास है कि अगर अजय सिंह, Ajay Pratap Singh को जिताया लोगों ने, यहाँ के लोगों ने उनको ये अवसर दिया, तो वो किसी को निराश नहीं करेंगे, ये मेरा विश्वास है।
एक लंबे अरसे के बाद आप आई हैं, तो चुनाव प्रचार में कितना आपको कठिनाई महसूस होगी क्षेत्र में जब आप जाएंगे,
<laughs> मैं आती रही हूँ यहाँ।
कैसे लोगों को समझा पाएंगी?
देखिए, स्वाभाविक रूप से आप लोगों से बातचीत करें। राजनीति में हो सकता है अगर आपको लग रहा है कि मैंने सक्रिय कदम नहीं रखा तो मुझे इसका अंदाज़ा नहीं है, लेकिन है, मुझे काफ़ी अंदाज़ा है। मैं राजनीति की स्टूडेंट भी रही हूँ। खैर वो किताबी नॉलेज से मैं नहीं जा रही हूँ यहाँ पे। मैं देख रही हूँ, लोगों का दुख दर्द भी समझती हूँ। आज की तारीख में महिलाओं के क्या हाल हैं। मुझे सबसे ज़्यादा चिंता नौजवानों की है। बेरोज़गारी इस देश का सबसे बड़ा मुद्दा है और मैं चाहती हूँ कि जो भी आए, हमें हमारे नौजवानों को, बच्चों को, उनको प्रोत्साहित किया जाए। ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी बंद करके उनको अच्छी तालीम शिक्षा दी जाए, उनके नौकरी की व्यवस्था की जाए। नौकरी इस आज की तारीख में बहुत ज़रूरी हो गई है। उनकी भी अपेक्षाएं हैं, उनकी भी कामनाएं, क्या वो नहीं चाहेंगे कि हम भी जाके एक कप चाय खरीद सकें? बीस रुपए वो खर्च कर पाएंगे आज की तारीख में? आप बता दें मुझे। ये कहना बड़ा अच्छा, पकौड़े तल लो, पकौड़े तल के आपका रोज़गार बनेगा? कितनों से आप पकौड़े तलवाएंगे? पकौड़े खरीदने के लिए भी तो पैसे चाहिए, खरीदेगा कौन? तो ये सब कहना बहुत आसान है। इसलिए वक्त आ गया है कि अच्छे प्रतिनिधित्व की ज़रूरत है, हर ज़िले को है और ख़ास करके हमारे ज़िले को बहुत ज़्यादा है, सीधी को।
एक तरफ आप आई हैं चुनाव प्रचार के लिए, दूसरी तरफ आपके ही परिवार के दूसरी पार्टी के साथ हैं। हम बात कर रहे हैं अजय सिंह राहुल की, कांग्रेस प्रत्याशी के साथ डोर टू डोर प्रचार कर रहे हैं। क्या आप पे दबाव आ सकता है?
मैं नहीं मानती हूँ। देखिए, वो कांग्रेसी हैं, कांग्रेस के विधायक हैं और उनको मेरी शुभकामनाएं हैं। चाहूँगी कि वो कर रहे हैं देश, अपने ज़िले के लिए, अपने विधानसभा के लिए, और हमेशा करते रहें।
इसका कोई दबाव किसी पे नहीं है, ये हमारी व्यक्तिगत चॉइस है, कह लें आप। ये मैंने फैसला किया है कि मैं Ajay Pratap Singh का सपोर्ट करना चाहती हूँ, उनके पक्ष में उतरी हूँ। मैं सोचती हूँ कि Ajay Pratap Singh में ये काबिलियत है और ये मैं वो भाजपा के थे इसलिए नहीं, मेरा कोई उससे मतलब नहीं है। मैं मेरा मतलब उस इंसान से है, Ajay Pratap Singh से है।
Ajay Pratap Singh के साथ
और Ajay Pratap Singh में वो है, क्षमताएं हैं कि वो कर सकते हैं। मैंने लोगों से बात की है तब मैंने ये कदम रखा है। मैंने अपने उसमें फ़ैसला नहीं किया है कि आके सिर्फ लग जाएं Ajay Pratap Singh जी के लिए। मैंने लोगों से पूछा है, बातचीत की। देखिए, सारी उंगलियां बराबर नहीं होती, कुछ कुछ लोगों की में मतभेद है, कुछ कांग्रेस के हैं, कुछ भाजपा के हैं, कुछ अलग। इन सब से ऊपर उठ के अगर पहले हमने ज़िले को रख दिया तो आप पहला नंबर किसको देंगे जो जिसमें ये आपको लगे कि ये इंसान कुछ करेगा इस ज़िले के लिए? आप मुझे तीनों कैंडिडेट्स में से बता दें। तीन है आज की तारीख में, कौन क्या करके जाए। कल मैं किसी से बात कर रही थी तो वो मुझे कहते हैं कहते हैं अरे दीदी दे दे के इंजेक्शन खूब पैसा कमाए हैं आपके जो भाजपा <laughs> प्रत्याशी हैं। तो मैं हंसने लगी, मैंने कहा इंजेक्शन के पैसे तो लगते ही हैं। बोले बताओ बीस रुपया के इंजेक्शन के पचास रुपया हम लोग देते थे। तो कहने का मतलब यही है, यहीं पे इंसानियत की ज़रूरत है, इंसान अच्छा होना चाहिए।
सीधी जिले में सबसे बड़ा जो डेवलपमेंट होना चाहिए, आपको क्या लगता है कि सबसे अधिक किस चीज़ की आवश्यकता है?
मैंने जैसे आपको कहा, सबसे बड़ा मुद्दा आज बेरोजगारी है। शिक्षा का स्तर कहाँ जा रहा है, शिक्षा बहुत ज़रूरी है। एक मेरे मन में और है ख्याल, ये मेरा व्यक्तिगत मेरी कमेंट कह लें या कुछ भी कह लें, मेरी मेरा अनुभव कह लें, यहाँ पे फर्जी मुकदमे गरीबों पे बहुत डाले जाते हैं, बहुत ज़्यादा, सब परेशान घूमते रहते हैं। मेरे पास कई फ़ोन भी आते हैं, दीदी ये हमारे ऊपर ये मुकदमा डाल दिया। इसका भी कहीं ना कहीं असर पड़ता है लोगों पे, गरीबों पे काफ़ी पड़ता है, उन पे दबाव रहता है। इसलिए शिक्षा बहुत ज़रूरी है, शिक्षा का स्तर और लोगों को शिक्षित करना बहुत ज़रूरी हो गया है। हमारे यहाँ देखें आप आदिवासी, आप पिछला मुझे वो याद आ रहा है जब मतलब सीधी की चर्चा हो गई, सीधी आज विश्व पटल पे पहुंच गया, किस बात पे कि जी वो उसने पेशाब कर दिया किसी आदिवासी के ऊपर। अब बताइए, बहुत अच्छी बात है। इस मारे तो सीधी का नाम अगर वैसे चले तो मैं तो उसको नहीं कहूँगी कि सीधी लोग जानते हैं क्योंकि किसी गरीब के ऊपर किसी ने पेशाब कर दिया। ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए ना, इसमें कहीं ना कहीं हमारे शिक्षा का अभाव है।
और जैसे मैंने कहा, बेरोज़गारी सबसे बड़ा मुद्दा है। अब उसके लिए कैसे रोज़गार के यहाँ पे अवसर बनाए जाएं, ये भी देखना पड़ेगा। जो भी प्रतिनिधित्व करेगा उसके लिए सबसे बड़ा सबसे बड़ा मुद्दा यही होगा कि कैसे रोज़गार किया जाए। और यहाँ की वो भी होनी चाहिए ना, जैसे रेलवे स्टेशन बहुत ज़रूरी हो गया, कनेक्टिविटी। अब आप यहाँ आएँ, आप रीवा से आएँ या कहीं और से आएँ, यहाँ सीधे आपका कभी क्यों नहीं हुआ अभी तक? पूर्ण बहुमत की सरकार मध्य प्रदेश में रही है आपकी, दस साल से भाजपा बैठी हुई है आपके केंद्र सरकार में, क्यों नहीं बन पाया यहाँ पे? क्योंकि सीधी की किसी को फिक्र ही नहीं थी, नहीं तो बन सकता था ना एक रेलवे स्टेशन। जब सब जगह का आप कह रहे हैं कि हम विकास विकास विकास, तो यहाँ क्यों नहीं हुआ? यहाँ भी तो होना चाहिए ना। कितनी बार शिवराज चौहान यहाँ आए थे एज ए मुख्यमंत्री, कभी सोचा कि यहाँ पे भी बना दूँ एक रेलवे स्टेशन? आपने वो रखवा दिया, पत्थर रखवा दिया कि जी बन रहा है, शुरू हो रहा है, ठीक।
मुख्यमंत्रियों का दौरा तो हर हफ्ते हो रहा, आज भी आ रहे हैं।
<laughs> जी, अब मुख्यमंत्री हैं राज्य के तो उनका दौरा तो चलता ही रहेगा जब तक लोकसभा के चुनाव है, हर ज़िले में हर क्षेत्र में जाएंगे, उससे मैं नहीं जान सोचती कुछ।
क्षेत्र की जनता को, क्षेत्र की आवाम को क्या मैसेज आप देना चाहेंगी?
मेरा सीधी के लोगों से और ख़ास करके नौजवानों से, महिलाओं से सबसे यही निवेदन, अपील होगी, गुजारिश होगी कि आप लोग अपना प्रतिनिधि बहुत सोच समझ के चुनें, किसी के बहकावे में ना आए। ये देखें कि आपके सुख दुख में आपके लिए कौन खड़ा होगा, कौन खड़ा मिलेगा। ये नहीं कि चुनने के बाद फिर वो दिल्ली बैठे और सीधी तो फिर जहाँ है पाँच साल बाद फिर देखेंगे। ऐसा प्रतिनिधित्व सीधी को बिल्कुल नकार देना चाहिए। ये मेरा इन सबसे गुजारिश होगी सीधी के लोगों से कि बहुत सोच समझ के अपना वोट डालें और अपना मतदान करें। ये आपका हक है और मतदान से ही आप इस बात को जाहिर कर सकते हैं कि क्या आपके लिए क्या हुआ है, यहाँ पे क्या विकास हुआ है। अपनी नाराज़गी, अपनी खुशी और अपना हक इसी मतदान से आप अपना व्यक्त कर सकते हैं। शुक्रिया।
हमारे साथ ये खास बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका धन्यवाद। और आप लोगों का सहयोग भी बहुत ज़रूरी है क्षेत्र के लिए, तो लगे रहिए, मेहनत करिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you.